कोरोना नियोमों का नहीं किया गया पालन तो अक्तूबर 9 में आ सकती है तीसरी लहर भारत में कोरोना वायरस के दूसरे लहर थम गई है लिकिन इसे कि बीच तीसरी लहर को लेकर डॉक्टरों और विज्जानिकों ने सावधानी परतनी की सलाथी है COVID-19 modeling के काम पर लगे हैं एक सरकारी पैनल के विग्यानिक ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर अक्टूबर नवंबर के बीच अपने चरम पर होगी सरकारी पैनल के विग्यानिक ने चिताया है कि अगर हमने COVID-19 उप्युक्त विवार पालन नहीं किया तो कोरोना वारिस के संभावित तीसरी लहर अक्टूबर नवंबर के बीच अपनी चरम सीमा पर पहुंच सकती है हाला कि उन्होंने यह भी कहा है कि कोरोना के तीसरी लहर दूसरी लहर जितनी भैवान नहीं होगी उन्होंने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर में जितने केश देखनों को मिले थे उसके मुकाबले कोरोना की तीसरी लहर में आधे ही देखने को मिलेंगे कोई नया वैरियंट आता है तो तीसरी लहर खतरनाक हो सकती है गनितीय मौडल सुत्र मौडल पर काम कर रहे सरकारी पैनल के विज्यारिक मनिंद्र अगरवाल ने कहा है कि अगर कोरोना के तीसरी लहर में मामले तो कम रहेंगे लेकिन अगर SARS COVID-2 का कोई नया वैरियंट सामने आता है तो ये तीसरी लहर के दोरान भी कोरोना संक्रमन्ट तीजी से फैल सकता है